आप सभी को मेरा प्रणाम हर्बल रेमिडी जे नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है साथ यू आज बात करेंगे आपके किचन में पाए जाने वाला एक प्लांट इसको आप अजवाइन कहते हैं ट्रेकी स्पर्मम एमी एपीएसी फैमिली का है और महानोसदी है इसको आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं इस बारे में आजम चर्चा करेंगे और क्या साइड इफेक्ट्हो सकते हैं उसकी चर्चा करने भी बह punch जरूरी है यह जो प्लांट है आप देख रहे हैं यहए यह fungal नबयरे ल hacemos यह और एंटि-मयक्रोबियल एंपल्चियल एंधिलमेंटिक औ इतियादी विभीन्य परकार के कैमिकल कॉंस्टेंट पाए जाते हैं और इतनी बीमारियों में इसका इस्तमाल किया जाता है कि वर्णन करना संभव नहीं हो पाएगा कुछ जो मुख्ये हैं वो आज आपके सामने रखेंगे जैसे कि कई बार क्या होता है कि पेट में कीडे हो जाते हैं तो किरमी नास के लिए आप क्या कर सकते हैं इसके जो लीव्ज है इसका डिकॉक्षन बना लेजे और सहद मिला के आप पीश सकते हैं वंडर्फुल कारे करता हैं कई बार एमीनूरिया की समश्य हो जाती है एमीनूरिया के मतलब होता है की पिरिड्स का ना आना ऐसी अगर कोई समश्य होती है तो हम क्या करते हैं लेमन जूस में लेकर इसके बीज को तीन दिन के लिए हम उसको भिगो के रखते हैं और जूस को बदलते रहते हैं तीन दिन बाद क्या करते हैं बादाम को हम लेमन जूस में दूसरे कंटेनर में भिगो के रखते हैं और फिर इनको मिला के इनका चून बना लेते हैं तीन तीन गिराम दिन में दो बार अगर आप इसको लेंगे तो इमीनूरिया की कैसी भी समश्चा हो इसको दूर करता है यह अगर अजवाइन को आप गो मुत्र में भिगो के रखेंगे एक सब्टे तक और उसको फिर सुखा के आप चून बनाएंगे तो जलोदर की समश्चा में विश्यस कारे करता है और अगर अजवाइन को आपके वल नीबू के रस्में भिगो के रखेंगे एक सब्टे तक और उसको फिर सुखा लेंगे तो किसी भी प्रकार की नपुन सकता कि अगर कोई समश्चा है तो उसको यह दूर करता है साथ ही हो अगर बहुमुतरता की समश्चा हो या गुर्दे से समंदित कोई समश्चा हो गुर्दा सूल होता हो या स्टोन की समश्चा हो किड्नी स्टोन की भी समश्चा हो तो आप क्या कर सकते हैं दो ग्राम अजवायन चून लेकर और दो ग्राम गुड मिला लें और इसका आप दिन में दो बार सेवन करें बहुत अच्छा कारे करता है आंखों की रोशनी कम हो गई हो या कैटारेक डवलप होना स्टार्ट हो गया हो तो इसके पानी से आंखों को धोना चाहिए कान में सहद मिला कर लीजिए दिन में दो से तीन बार 6-6 घंटे का मिनिमम अंतराल आपको रखना चाहिए बहुत अच्छा कारे करता है साथियों कभी आपने क्या सोचा है कि खाना हम बनाते हैं सबजें आप लोग तयार करते हैं या फिर रोटियों में आप थोड़ी अजवाइन डालते हैं बरसात के मौसम में ये किसलिए करते होंगे इससे हमारे बोड़ी की इम्मुनिटी बढ़ती है और कई बार क्या होता है कि लंबे समय से रखा हुआ आटा हो या फिर कुछ ऐसी चीज़ा जो बजार से आप लेके आते हैं मसाले हो सकते हैं उनमें एफला टॉक्सिन्स डवलप हो जाते हैं और एफला टॉक्सिन्स बड का रेमीडियेशन अज्वाइन के माध्यम से सेफली हो जाता है इसे वंडर्फुल डिटॉक्सिफायर ऑफ एफला टॉक्सिन्स साथियों एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ बेशन के जितने भी आप उत्पाद घरों में बनाते होंगे उन सब में हमें अजवाइन जरू डालने चाहिए क्योंकि लंबे समय से रखा हुआ बेशन होता है उसके अंदर भी एफला टॉक्सिन्स डवलप हो जाते ह हैं तो एफला टॉक्सिन्स के साइड इफेक्ट को बचाने के लिए भी हमें अजवाइन डालना चाहिए यह वायू नासक है और इसके अलावा विभिन परकार के स्किन प्रॉब्लम्स में भी बहुत अच्छा कारे करता है आप इसके पत्रों का लेप लगा कर स्किन की प्र काढ़ा बना कर पिलाना चाहिए और अजवाइन को सबजियों में डाल देना चाहिए ताकि जो है सराब किलत धिरे धिरे कम हो जाती है यह है एंटी प्लेट्रेट का कारे करता है एंटी इंफ्लामेटरी कारे करता है एंटी फ्लेरियल एक्टिविटी भी इसके अंदर होती हाथी पाउं फील पाउं इन सब में भी इसका काड़ा बनाकर पैर को धोना चाहिए और साथ ही साथ डिकॉक्षन का सिवन भी करना चाहिए कि इसके बीज इसके पत्र समस्त प्लांट आपके लिए महान उसदी है बस आपको इसको सही जानकारी का होना बहुत जरूरी है कि अनलजेसिक इसके अंदर प्रोपरटीज है पेनगलर का यकारे करता है नेचुरल अनलजेसिक पाउन रिजाक्षंस इसके अंदर पाए जाते हैं कामिनिटि प्ला धीक करता है भूक ना लगरिजोंत भूक को बढ़ाता है पसाउं होती है पसोंों के बार भी इसका इस्तमाल करते हैं अब हम बात करेंगे इसके सेफ्टी की इसके जो प्रिकृति होती है और इसको सहद मिलाकर ही सेवन करना चाहिए और प्रेग्नेंशी के समय इसको अनुसार अपना यूज इसको आप कर सकते हैं और ऋड्यान रखिए आपके छेट्र में इस प्लांट को किस नाम से जानते हैं ये आप आप हमें कमेंट बोक्स में दूलिखे बता यह हैं इनी बातों के साथ मैं अपनी मानी को विराम देता हूं आप सभी का धन्यवाद प्रणाम नमस्कार चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं बूलिएगा ताकि नहीं नहीं जानकरी आपके स्वास्ते समवर्दन हे तू आपको मिलती रहे प्रणाम